आप देख रहे हैं TNB अरब सागर के उपर बन रहे हवा के कमदवाओ के चलते गुजरात महाराष्ट्र केरल समे देश के छे राजियों पर चक्रवाती तुफान टॉक्टे का खत्रा पैदा हो गया है यह तुफान 16 मई को भारतिय तटो से यानि कल टकराने की आशनका है इससे भारी नुक्षान का अंदेशा है केरल में कई तटवती इलाकों में शुक्रवार से ही बारिश शुरू हो गई है समुद्र से उची लहरों के उठने के कारण तटिय इलाकों में बार का खत्रा पैदा हो गया है तुफान के मद्दे नजर सभी राजियों में राहत और बचाओ के उपाए अभी से शुरू हो गया है प्रभाओ की आशंका वाले छे राजियों में राष्ट्य आपदा मोचनबल एंडी आरफ के तिरपन दल तैनात कर दिये गया है प्रते एक दल में पेड़ वा बिजली के खंबे काटने बोट और बचाओ चकित्सा के उपकरणों से लास्ट चालिस जवान मौजूद है के भी तरिये चक्रवाती तुफान में तबदील हो सकता है 16 से 19 माई के बीच यह भयंकर तुफान का रूप लेकर भारी बरवादी कर सकता है यह तुफान 16 माई को भारतिय तटों से टकराने किया शंका है सबसे पहले इसका गोवा कोकन और मुंबै के नजदीकी तटीय इलाकों से टकराने के आसार है इससे पहले लक्षदीप में 15 माई को भारी बारिश की यह शंका है इसी दोरान तमिलनाडू के तर्टिया इलाकों में हलकी और भारी बारिश हो सकती है करनाटका में 15 और 16 माई को हलकी और भारी बारिश की चितावनी दी गई है जबकि गुजरात के सवराष्ट्रों और कच इलाके में 17 और 18 मई को भारी बारिश और तेज हवाय चल सकती है इसी दोरान तुफान वहां टकरा सकता है तुफान आने से पहले और इसके दोरान देश के तटवती इलाकों में 175 किलोमेटर पती घंटा की रफ्तार वाली तेज ह आ गया है राजी सरकार को तट्य इलाकों में बसी आबादी को अन्यंत भोजन की सला दिया गया है मौसम विभाग की चेतावनी के मद्दे नजर के रह सरकार के तिर्वंतपुरं कोलम पतनाम तिठा अलपुचा और एना कुलम जिलो में भारी बारिश की आशंका वाला के नाम दिया गया है अरब सागर के जरिये भारतिय तट्यों से टकडाने वाला यह इस वर्ष का पहला तुफान होगा हमारे नए अपडेट्स पाने के लिए चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन पर क्लिक करें साथ ही आप हमारे वीडियो को लाइक एंड शेर कर करना ना भूले